साइबर क्राइम एक ऐसा वर्ड है, एक ऐसा शब्द है जिसको आपने कभी ना कभी सुना होगा। जैसे जैसे साइंस एंड टेक्नोलॉजी हम देख रहे हैं, टेक्नोलॉजी और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। टेक्नोलॉजी ने एक और तो हमारे लाइफ को बहुत ज़्यादा इजी बना दिया है, लेकिन इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो हमें साइबर क्राइम के रूप में भी देखने को मिलते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम साइबर क्राइम के बारे में जानेंगे कि साइबर क्राइम होता क्या है और किन किन तरीकों से साइबर क्राइम होता है। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करें साइबर क्राइम की या साइबर अपराध की कि होता क्या है। तो cyber crime is a criminal activity की साइबर क्राइम क्या है, एक आपराधिक गतिविधि है जो कंप्यूटर कंप्यूटर नेटवर्क या नेटवर्क डिवाइस है, इन सब इसमें क्या किया जाता है, इनको हैक कर लिया जाता है। कंप्यूटर डिवाइस को हैक कर लिया जाता है, किसी इंडिविजुअल का भी हो सकता है, पूरी कंपनी का भी हो सकता है। और उसके बदले में जो साइबर क्रिमिनल्स होते हैं, जो हैकर्स होते हैं, वो किसकी डिमांड करते हैं, पैसों की डिमांड करते हैं कि आप पैसा दोगे तभी हम आपके कंप्यूटर को या आपके सिस्टम को हम उसको अनलॉक करेंगे, उसको हम छोड़ेंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि साइबर क्राइम होता है। तो इसमें क्या है कि चाहे हम इंडिविजुअल की बात करें, सरकार की बात करें, अपनी सोसाइटी की बात करें, हर किसी के लिए साइबर क्राइम जो है एक चिंता का विषय है, क्योंकि ये किसी के साथ भी हो सकता है। जैसे जैसे हम देखते हैं कि हमारी टेक्नोलॉजी और ज़्यादा डेवलप हो रही है, वैसे वैसे जो साइबर अपराधी हैं, जो क्रिमिनल हैं, ये अलग अलग तरीके से इस तरह के जो फ्रॉड एंड धोखाधड़ी हैं वो कर रहे हैं। तो हम देखते हैं कि ये साइबर क्राइम किन किन तरीकों से हो सकता है। तो पहला अगर हम बात करें data breaches and privacy concern, तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो हैकर्स होते हैं किसी कंपनी का, किसी इंडिविजुअल का, उसको जो डाटा है उसको हैक कर लेते हैं, उसको चोरी कर लेते हैं और बदले में उनसे क्या करते हैं, पैसों की डिमांड करते हैं कि आप अगर हमें पैसा देंगे तभी हम आपको डाटा देंगे, अदरवाइज नहीं देंगे। और कई कई बार ये भी होता है कि जो साइबर क्रिमिनल्स होते हैं किसी एक इंडिविजुअल का, कंपनी का डाटा वहाँ से चोरी करके किसी और को भेज देते हैं, किसी अदर कंपनी को। तो ऐसा भी होता है, ठीक है। फिर अगर हम फाइनेंशियल लॉस की बात करते हैं, फ्रॉड की बात करते हैं, तो यहाँ पर क्या आता है, cyber crimes can result in significant financial losses for individuals and organisation. तो यहाँ पर क्या होता है कि कई बार आपके साथ अ, पैसों की धोखाधड़ी भी हो जाती है। ऑनलाइन बैंकिंग, ठीक है, यहाँ पर भी हमें देखने को मिलता है क्रेडिट कार्ड घोटाले, ये आम बात है कि आपके आप आप आपके पास किसी का फ़ोन आया और उसने आपसे कहा कि आ, मुझे आपको इतने पैसे देने हैं, आपके पास मैं लिंक दे रहा हूँ और आप इसको क्लिक करिए। तो ऐसे में भी हो जाता है कि आपने बिना सोचे समझे उसको क्लिक किया और क्या हुआ, आपके जो अमाउंट अकाउंट का जो पैसा है वो उनके पास चला गया। और कई बार ये भी होता है कि आप घर में बैठे हैं, आपके मोबाइल पे मैसेज आया कि आपके अकाउंट से किसी ने इतने पैसे निकाल लिए। तो आजकल इस तरह के भी जो हम देखते हैं कि साइबर क्राइम की वजह से फाइनेंशियल लॉस भी हो जाता है, किसी का कम होता है, किसी का ज़्यादा होता है, लेकिन नुकसान सबको ही होता है। फिर अगर हम बात करें रैंसमवेयर हमले, तो अक्सर हम देखते हैं कि चाहे कोई कंपनी है चाहे कोई इंडिविजुअल है, अचानक से आ, ये रैंसम जो ये इस तरह के जो वायरस हैं हम देखते हैं वायरस अटैक हो जाता है, ठीक है, और पूरा जो ऑर्गेनाइजेशन है वो बिल्कुल ठप पड़ जाता है। और जो हैकर्स हैं वो मांग करते हैं कि आप हमें इतनी फाइलें देंगे तभी हम आपकी जो फाइल्स हैं, ठीक है, और जो आपका जो सिस्टम है, जो आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, तभी हम उसको छोड़ेंगे, अदरवाइज नहीं। तो इस तरह के भी रैंसमवेयर जो हमले हैं हमें देखने को मिलते हैं। और अगर हम बात करें सोशल इंजीनियरिंग एंड फिशिंग की बात करें तो ये क्या होता है, तो साइबर अपराधी अक्सर व्यक्तियों की गोपनीय जानकारी देने या सुरक्षा से समझौता करने वाले कार्य के लिए हेरफेर करने के लिए सोशल इंजीनियरिंग तकनीकों का उपयोग करते हैं। इसमें क्या होता है, ठीक है, यहाँ पर हमलावर संवेदनशील जानकारी प्रकट करने के लिए व्यक्तियों को बरगलाने के लिए भरोसेमंद संस्थाओं का रूप धारण कर लेते हैं कि हम इस संस्था से बोल रहे हैं या हम इस ऑर्गेनाइजेशन से बोल रहे हैं। तो सामने वाले से इस तरह से बातचीत करते हैं कि सामने वाले को उस पर ट्रस्ट हो जाए और फिर उसके साथ इस तरह की जो धोखाधड़ी है कर देते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि साइबर जो क्राइम है अलग-अलग तरीकों से होता है, लेकिन नुकसान किसका होता है, नुकसान इंडिविजुअल का होता है, सोसाइटी के लोगों का ही होता है। तो क्या करें, what to do. तो इन चिंताओं को दूर करने के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय सहयोग है, बेहतर साइबर सुरक्षा के जो उपाय हैं, ठीक है, आ, इन चीज़ों की ज़रूरत है। साइबर जो ये क्रिमिनल्स हैं इनकी पहचान करो, इनको पनिशमेंट देनी चाहिए, ठीक है। तो और दूसरी बात है कि देखिए आपको पता है साइबर क्राइम क्या होता है, आपको पता है कैसे होता है, तो जो भी इसकी सेफ्टी मेजरमेंट है, जिन तरीक़ों से आपको इसको देखना पड़ेगा कि किन किन तरीक़ों से, चाहे जैसे अगर चाहे हम जीमेल की बात करें, चाहे हम आपके फेसबुक की और इन अलग-अलग जो भी सोशल मीडिया साइट्स हैं, या आपके क्रेडिट कार्ड की बात करें, आपके डेबिट कार्ड की बात करें, तो अक्सर बैंक के थ्रू भी आपको इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, गवर्नमेंट के थ्रू भी इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि क्या करना है क्या नहीं करना। तो इस तरह की जो गाइडलाइंस है उसको फॉलो करेंगे तभी हम इस तरह के जो साइबर अटैक है यहाँ से हम बच सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।